Hello friends, welcome to learn services, this is RamSoni. आज हम डिस्कस कर रहे हैं टाइप्स ऑफ Motion के बारे में और देखा है टाइप्स ऑफ Motion काफी इंपॉर्टेंट होते हैं as of now parliamentary procedures में। अब देखा जाए तो इसमें तीन प्रकार के मोशंस हम पढ़ेंगे। एक है Substantive Motion, दूसरा है Substitute Motion, तीसरा है Subsidiary Motion। ये तीन प्रकार के मोशंस आमतौर पर हमें पढ़ने होते हैं। इनमें क्या-क्या प्रोविजंस होते हैं उसको हम डिस्कस करेंगे, लेकिन इसके अलावा कई सारे और भी Motion होते हैं उनको भी हम यहाँ पर जानेंगे। तो आइए डिस्कशन की शुरुआत करते हैं। इसके अलावा हमारे जो नए फ्रेंड्स हैं वो लर्न services नाम का Telegram Group ज्वाइन कर सकते हैं, वहां भी क्लासेस की इन्फॉर्मेशन शेयर की जाती हैं, तो उसके माध्यम से आप लोग जुड़ सकते हैं, है ना। तो आइए डिस्कशन की शुरुआत करते हैं। तो हमने तीन कैटेगरीज के बारे में डिस्कस किया जिसमें Substantive Motion है जिसके बारे में पहले हम डिस्कस करते हैं, लेकिन याद रहे इसको मेंबर्स के द्वारा लाया जाता है। जैसे किसी भी इंपॉर्टेंट क्लॉज में डिस्कस करना है, कोई भी इंपॉर्टेंट मुद्दे की बात करनी है, तो उस कंडीशन में मोशंस लाए जाते हैं। लेकिन याद रहे यहां पर प्रिजाइडिंग ऑफिसर की कंसेंट होना जरूरी है। मतलब जो भी अध्यक्षता कर रहे हैं, लोकसभा के मामले में लोकसभा अध्यक्ष कर रहे हैं, राज्यसभा के मामले में राज्यसभा के सभापति, मतलब that is vice president basically, तो उस कंडीशन में प्रिजाइडिंग ऑफिसर का कंसेंट होना जरूरी है। नाउ पहले जानते हैं Substantive Motion किस तरह से काम करता है। देखिए Substantive Motion, सब एक वर्ड से ही लग रहा है आपको, सब्सटेंस, जिसका खुद का अपना एक सब्सटेंस होता है, मतलब ये एक इंडिपेंडेंट प्रपोजल होता है और देखा जाए सबसे जो इंपॉर्टेंट मैटर्स होते हैं उसके लिए बेसिक लाया जाता है। और याद रहे जब Substantive Motion लाया जाता है तो हाउस की जो बाकी गतिविधियां होती हैं उसको स्टॉप कर दिया जाता है। जैसे मान लीजिए कोई बाकी बिल वगैरह लाने हैं तो Substantive Motion are one of the very important. और ये कैसे मामले हैं, जैसे मान लीजिए राष्ट्रपति का इंपीचमेंट लाना है आपको, राष्ट्रपति के अगेंस्ट में महाभियोग लाना है, या सुप्रीम कोर्ट जज का रिमूवल स्टार्ट करना है, तो ये सारे प्रोसेस जो हैं Substantive Motion के अंतर्गत आते हैं और ये इंडिपेंडेंट प्रपोजल्स होते हैं और काफी इंपॉर्टेंट होते हैं, और इसलिए कह सकते हैं कि इसको सबसे ज्यादा प्रायोरिटी दी जाती है ना। तो बाकी इंपीचमेंट ऑफ प्रेसिडेंट एक अलग चीज़ है, उसको हम लोग डिस्कस करेंगे बाद में कि, कि क्या प्रोसेस होते हैं, सुप्रीम कोर्ट जज का रिमूवल प्रोसेस क्या होता है उसको हम डिस्कस करेंगे। लेकिन as of now Substantive Motion आप याद रखिएगा, जो सबसे इंपॉर्टेंट मुद्दे होते हैं वो Substantive Motion के अंतर्गत कवर किए जाते हैं। ये एक इंडिपेंडेंट प्रपोजल होता है। दूसरा Motion होता है, इसे बोलते हैं Substitute Motion। देखिए Substitute Motion यदि मैं आपको सिंपल सी लैंग्वेज में समझाने का प्रयास करूं, जैसे मान लीजिए आप स्कूल में पढ़ते हैं तो स्कूल में जैसे कोई मेन टीचर होता है, अब वो मेन टीचर कहीं चला गया तो वहां पे आपने देखा होगा एक सब्स्टिट्यूट, सब्स्टिट्यूट टीचर लाया था, है ना। यदि वो टीचर अच्छा पढ़ा रहा है तो अच्छी बात है, उससे मतलब काम चला लिया, मतलब उसको परमानेंट भी कर सकते हैं, लेकिन ये एक सब्स्टिट्यूशन लाया जाता है। तो सब्स्टिट्यूशन ऑफ ओरिजिनल Motion, जो ओरिजिनल Motion है उसका एक सब्स्टिट्यूशन लाया जाता है। अब यदि हाउस ने उसको पास कर दिया है ना, तो ओरिजिनल Motion को उससे रिप्लेस कर दिया जाता है। यदि पास नहीं किया तो कोई बात नहीं, जो ओरिजिनल Motion है वो तो चल ही रहा है। तो ये आप याद रखिए, इसे बोलते हैं Substitute Motion। So please remember this one, this, this is how you can understand.
तीसरा Motion है जिसे बोलते हैं Subsidiary Motion. देखिए Subsidiary Motion में तीन प्रकार की Motion काउंट किए आते हैं। एक होता है ancillary motion, subsidiary motion. Ancillary motion में देखा जाए तो ये रेगुलर वे में हाउस में लाया जाता है इन जनरल। सब सुपरसीडिंग Motion की बात करें तो ये बेसिकली देखा जाए तो ये आमतौर पर सुपरसीड करता है, है ना। जैसे कुछ इंपॉर्टेंट मुद्दे हैं जिसमें आपको कोई Motion लेके आना है, लेकिन जो Motion ऑलरेडी चल रहा है उसकी जगह में इसको सुपरसीड कर दिया जाएगा, उसकी जगह में इसको ला दिया जाएगा, है ना। तो जैसे सुपरसीडिंग Motion जब लाया जाएगा, इसका मतलब ये है कि जो भी चीज़ें हैं वो इस टॉपिक में अब डिबेट करना स्टार्ट किए जाएंगे, इस टॉपिक में सारे प्रोविजन स्टार्ट हो जाएंगे, है ना। इसे बोलते हैं सुपरसीड। सुपरसीड मतलब पुराने वाले को उसके ऊपर बैठा देना इसको। और तीसरा है अमेंडमेंट Motion. Amendment Motion में कोई भी चीज़ मॉडिफाई करनी है तो ये चीज़ बहुत बेसिक है, अमेंडमेंट Motion लाए जाते हैं। लेकिन याद रहे ये तीनों ही Subsidiary Motion के फॉर्म में है। ये अमेंडमेंट Motion जो है ये आर्टिकल 368 वाला अमेंडमेंट की बात नहीं कर रहे हैं, ये मोशंस लाए जाते हैं जो हाउस के जो मेंबर है उनके द्वारा लाया जाता है, प्रेजाइडिंग ऑफिसर कंसेंट इसमें चाहिए होता है, तो ये अमेंडमेंट Motion है। यदि कोई भी Motion है उसको मॉडिफाई कुछ करना है तो उसमें अमेंडमेंट Motion लाए जाते हैं, ठीक है। नाउ इसमें यदि हम देखें कुछ और भी मोशंस हैं जो इंपॉर्टेंट हैं, जैसे Closure Motion. Closure Motion काफी इंपॉर्टेंट है, ये अदर मोशंस में काउंट किए जाते हैं। अब देखिए Closure Motion में जैसे मान लीजिए कोई भी Motion आप लेके आए, कोई भी, अ, बिल लेके आए आप, उसमें क्लॉज बाई क्लॉज डिस्कशन चल रहा है, है ना। अब देखा जाए तो डिबेट प्रॉपर तरीके से चल रहा है, लेकिन हम चाहते हैं कि ये जो डिबेट है उसको बंद कर दिया जाए, इमीडिएटली बंद कर दिया जाए और वोटिंग करा दिया जाए। तो इस तरह से जो अलग-अलग डिबेट पार्ट में कम पार्ट में बंद किया जाए, मतलब उसके कई सारे पार्ट होते हैं तो उसके कुछ पार्ट डिस्कस कर लिया आपने और बाकी पार्ट जो है आपने सीधे वोट करा लिया। तो ये सारी चीजें होती हैं, सारे Closure Motion के अंतर्गत आते हैं। तो देखा जाए तो डिबेट को छोटा करने के लिए होता है। इसमें भी चार प्रकार के मोशंस बोले गए हैं। एक है सिंपल क्लोजर, दूसरा है क्लोजर बाई कंपार्टमेंट, तीसरा है कंगरू क्लोजर, चौथा है गिलेटिन क्लोजर। तो देखिए हर एक क्लोजर के बारे में यदि हम पढ़ें, यदि हम बात करें सिंपल क्लोजर के बारे में, तो इसका मतलब यह है कि मैटर जो है प्रॉपर तरीके से डिस्कस हो चुका है, अब यहां पर उसके लिए वोटिंग कराना जरूरी है, तो इसे बोलते हैं सिंपल Closure Motion. क्लोजर का मतलब सिंपल सी बात है, डिबेट बंद करो और वोटिंग प्रॉपर तरीके से स्टार्ट किया जाए, है ना। दूसरा Motion है क्लोजर बाई कंपार्टमेंट। इसका मतलब यह है कि मान लीजिए रेजोल्यूशन आप लेके आए हैं, तो कोई बिल लेके आए, वो काफी लेंदी है, तो उसमें सारे पार्ट को डिस्कस करना पॉसिबल नहीं होता है, तो कुछ पार्ट को आपने डिस्कस कर लिया और बाकी सारे पार्ट को आपने वोटिंग करा लिया। तो इस तरह से होता है क्लोजर बाई कंपार्टमेंट। मतलब कंपार्टमेंट आपने, अ, कोई मतलब एक पोर्शन आपने डिस्कस कर लिया, बाकी पोर्शन को आपने वोटिंग करा लिया, समथिंग लाइक that. तीसरा पॉइंट है कंगरू क्लोजर। कंगरू क्लोजर में जो सबसे इंपॉर्टेंट क्लास होता है, देखा जाए तो जो सबसे इंपॉर्टेंट क्लास होता है उसको डिस्कस कर लिया आपने और बाकी सारे क्लॉज को आपने वोटिंग करा लिया। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है कंगरू क्लोजर में, जो सबसे इंपॉर्टेंट है उसी को सिर्फ आपने डिस्कस किया, बाकी सारे पॉइंट्स को आपने डिस्कस नहीं किया। This is how kangaroo closure is that. Closure का मतलब आपको फिर मैं बता रहा हूं, यदि आपने डिबेट किया है तो डिबेट को बंद करना है और वोटिंग करवाना है, ये मेन क्लोजर का मतलब होता है Closure Motion का, जिसमें डिफरेंट डिफरेंट टाइप के क्लोजर फेमस हैं।
एक और बड़ा फेमस है, इसे बोलते हैं गिलोटिन क्लोजर। कई बार ऐसा होता है कि यहाँ पर बिल डिस्कस करने के लिए टाइम नहीं होता, या रूलिंग पार्टी कई बार सोचती है कि ज़्यादा यहाँ पे हो हल्ला नहीं किया जाए, तो उसके चलते वो लोग प्रॉपर तरीके से बिना वोट करवाए, बिना प्रॉपर तरीके से डिस्कस किए हुए उसको वोट करवा देते हैं। बिकॉज आपको पता होना चाहिए पार्लियामेंट में हर किसी की निगाहें होती हैं, जितने भी न्यूज़ चैनल्स होते हैं सारे पार्लियामेंट पे ही उन्होंने पूरा फोकस करके रखे होते हैं जब बजट सेशन या विंटर सेशन या जो भी सेशन चल रहे होते हैं उस समय। तो देखा जाए तो वहाँ पे कई बार रूलिंग पार्टी इस, इस Closure Motion का भी इस्तेमाल करती है, जिसमें गिलोटिन में ही हो जाता है कि बिना डिस्कस किए ही आप अब उसको वोटिंग करवा लो। तो ये चीज़ें काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है। हालांकि इसका एक रीज़न दिया जाता है कि टाइम हमारे पास काफ़ी कम है, लेस टाइम अवेलेबल है, इसलिए हम इसको बेसिकली वोट करवा रहे हैं सीधे सीधे। तो इसे बोलते हैं गिलोटिन क्लोजर। तो ये Closure Motion के चार टाइप आप ध्यान रखेंगे। This is also one of the important one. एक और मोशन होता है, इसे बोलते हैं प्रिविलेज मोशन। तो मोशन का एक अगला टाइप है, दूसरा टाइप है, जिसे बोलते हैं प्रिविलेज मोशन। इसमें क्या होता है, इसे जो मेंबर हैं उनको प्रॉपर तरीके से प्रिविलेज मिलते हैं, प्रिविलेज मिलते हैं मतलब कुछ फैसिलिटीज मिलती हैं, लेकिन कई बार ब्रीच ऑफ पार्लियामेंट्री प्रिविलेज हो गया। ब्रीच ऑफ पार्लियामेंट्री प्रिविलेज का मतलब है, जैसे एक प्रिविलेज ये भी है मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स के लिए कि आपको जो इन्फॉर्मेशन मांगी जाए उसकी करेक्ट इन्फॉर्मेशन आपको मिलनी चाहिए। लेकिन मान लीजिए कोई मेंबर हैं जिनसे क्वेश्चन पूछा गया और उन्होंने यहाँ पे गलत फैक्ट दे दिए, उन्होंने यहाँ पे तोड़ मरोड़ के फैक्ट दे दिए, तो उस कंडीशन में उस मेंबर के खिलाफ प्रिविलेज मोशन लाया जाता है। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो जो कंसर्न मिनिस्टर हैं उनके खिलाफ में ये सेंसर मोशन लाया जाता है, मतलब उन्हें अकाउंटेबल किया जाता है कि आप ये गलत इंफॉर्मेशन ये आप नहीं दें, है ना। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, this is also quite important one. एक मोशन इसे बोलते हैं कॉलिंग अटेंशन मोशन। ये भी मोशन का एक अलग टाइप है। तो जीरो आवर के दौरान में देखा जाए तो टाइम रहता है हमारे पास डिस्कस करने के लिए, आपको पता होना चाहिए ग्यारह बजे से बारह बजे तक का टाइम होता है। ये प्रॉपर तरीके से आपका बेसिकली क्वेश्चन आवर का टाइम होता है, प्रश्नकाल का टाइम होता है, जो कि पहला घंटा प्रश्नकाल का होता है। इसके अलावा बारह बजे से एक बजे तक का टाइम जो होता है इस समय जीरो आवर माना जाता है, क्योंकि इस टाइम पे बेसिकली पार्लियामेंट के जो ऑफिसर्स होते हैं वो तैयारी कर रहे होते हैं कौन कौन से बिल लेके आने हैं, समथिंग लाइक दैट। तो उस टाइम पे हमारे पास टाइम होता है चीज़ों को डिस्कस करने के लिए। तो उसी समय कॉलिंग अटेंशन मोशन लाया जाता है, जो मेंबर हैं वो मिनिस्टर्स का अटेंशन ग्रहण करते हैं, कॉल करते हैं, और देखा है तो यहाँ पे जो अर्जेंट पब्लिक इंपॉर्टेंस के मैटर हैं वो उसमें डिस्कस किया जाता है। अब देखा है तो यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें होती हैं, जैसे पेगासस स्पाई वायरस में प्रेजेंट टाइम में चल रहा है, या मान लीजिए कोई भी ऐसी चीज़ है जो काफ़ी कंसर्न में, जैसे कोविड नाइन्टीन की बात करें, ओमिक्रॉन वायरस चल रहा है इसमें, तो उसके कारण जो इशूज़ हो सकते हैं, या चाइना का मामला इस समय चल रहा है, है ना, सच काइंड ऑफ थिंग्स, तो कोई अर्जेंट पब्लिक इंपॉर्टेंस का मैटर है तो उस कंडीशन में कॉलिंग अटेंशन मोशन बुलाया जाता है। अब देखा जाए तो ये जीरो आवर के टाइम में ही होता है, और याद रहे जीरो आवर की जो मैकेनिज्म है उन्नीस सौ चौवन से हमने स्टार्ट किया है, तो ये भी थोड़ा सा आप लोग याद रखेंगे। लेकिन जीरो आवर कोई पार्लियामेंट्री प्रोसेस में या रूल्स में मेंशन नहीं है, ये प्रकार से हमारा अपना खुद का इनोवेशन है जो हम एक प्रकार से फॉर्मल मैकेनिज्म के रूप में इस्तेमाल करते हैं एज ऑफ नाउ। तो कॉलिंग अटेंशन मोशन जो है कौन से टाइम में लाया जाता है, जीरो आवर के टाइम में लाया जाता है, और जो कोई अर्जेंट पब्लिक इंपॉर्टेंस के मैटर होते हैं उसको बेसिकली वहां पर ध्यान आकृष्ट कराया जाता है, किसका, मिनिस्टर्स का। तो ये है कॉलिंग अटेंशन मोशन। ऑलराइट, इसके अलावा मोशंस में एक और बहुत ही महत्वपूर्ण Motion है, इसे बोलते हैं Adjournment Motion. Adjournment Motion जो है आपको एडजर्नमेंट से कंफ्यूज नहीं करना है। हाउस में आपको पता होना चाहिए जो एडजर्नमेंट होता है, वैसे एडजर्नमेंट साइन डाई स्थगन, स्थगन तो वो चीज़ अलग चीज़ है। जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर स्थगन करते हैं that's different thing, adjournment that's different thing. मतलब उसमें हाउस जो है दो या तीन दिन के लिए स्थगित कर दिया गया, एक दो घंटे के लिए स्थगित कर दिया। लेकिन यहाँ पर हम Adjournment Motion की बात कर रहे हैं, स्थगन प्रस्ताव की बात कर रहे हैं। इसका मतलब यह है कि बाकी जो सदन की कार्रवाइयां हैं उसको स्थगित कर दी जाएं और जो अर्जेंट पब्लिक इंपॉर्टेंस का मुद्दा है उसको यहाँ पर लाया जाए। जिसमें देखा जाए तो यहाँ पे हम चाहते हैं कि इस मैटर में ही डिस्कस किया जाए, बाकी जो बिल है उसको बाद में पास कर लिया जाए। लेकिन जब इतना अर्जेंट है कि नहीं है उसके लिए जरूरी है कि यहाँ पे 50 मेंबर की सपोर्ट होना जरूरी है। मतलब 50 मेंबर साइन किए होने चाहिए उसमें कि यस हम इस अर्जेंट मैटर में डिस्कस करना चाहते हैं। तो ये प्रकार से कह सकते हैं एक्स्ट्राऑर्डिनरी डिवाइस है कि हाउस में सारी कार्रवाई चल रही है, लेकिन अचानक से हमें लगता है कि नहीं नहीं इस मैटर में डिस्कस होना चाहिए। जैसे मान लीजिए सपोज करिए कि हमारा इंटरनल सिक्योरिटी में कोई थ्रेट है और वहां पे डिस्कस होना जरूरी होता है, तो उस कंडीशन में हम Adjournment Motion लेके आते हैं और कहते हैं कि नहीं नहीं इसमें इस मैटर में डिस्कस करो, जो बिल है वो आप बाद में पास कर लेना। तो ऐसे Motion को बोलते हैं Adjournment Motion. तो यहां पे आपको याद रखना है कि इसमें कम से कम 50 मेंबर का सपोर्ट होना जरूरी है। और देखा है तो यहां पे सेंसर अगेंस्ट गवर्नमेंट होता है। जैसे मान लीजिए पेगासस स्पाईवेयर है, पेगासस में बहुत सारे लोगों को लग रहा है कि उनकी जो इंटरनल सिक्योरिटी एक प्रकार से जो प्राइवेसी है वो ब्रीच हो रही है, because obvious बात है किसी की मोबाइल में पेगासस स्पाईवेयर है मतलब उसको सारी इन्फॉर्मेशन उनकी लीक हो रही है बेसिकली, वो किससे बात कर रहे हैं, कैसे बात कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, क्या नहीं कर रहे हैं, एवरीथिंग is leaked. एवरली देखा है तो इनकी जो फोटोज वगैरह खींच रहे हैं वो भी फोटो जो है लीक हो सकती है, दैट्स पॉसिबिलिटी। तो ऐसी कंडीशन में आपकी जो प्राइवेसी है, व्हाट्सएप में आप किससे क्या बातचीत कर रहे हो, एवरीथिंग इज लीक्ड। तो यहाँ पे देखा है तो इसके अगेंस्ट में यदि आ, मामला है तो गवर्नमेंट को कई बार अकाउंटेबल करने के लिए Adjournment Motion लाया जाता है, मतलब गवर्नमेंट की जो एक्टिविटीज़ हैं उसको सेंसर करने के लिए आता है, मतलब उनकी एक्टिविटीज़ में चेक करने के लिए आ जाता है, ठीक है। अब देखें तो याद रहे ये लोकसभा के पास केवल मैकेनिज्म होती है, राज्यसभा के पास मैकेनिज्म नहीं होती है, तो इसे भी आप लोग याद रखेंगे। और इसका मिनिमम ड्यूरेशन जो है कम से कम ढाई घंटे का होता है, मतलब जो डिस्कशन होगा कम से कम ढाई घंटे होगा, ये भी आप लोग याद रखिए। दैट इज एक्स्ट्राऑर्डिनरी डिवाइस, काफी महत्वपूर्ण है, इसे बोलते हैं Adjournment Motion. याद रहे इसको आप लोग एडजर्नमेंट का जो स्थगन होता है लोकसभा अध्यक्ष या राज्यसभा अध्यक्ष द्वारा किया जाता है वो एक अलग चीज है। ये स्थगन प्रस्ताव की बात कर रहे हैं, मतलब जो प्रॉपर डिस्कशन प्रॉपर बिल वगैरह का जो मामला चल रहा है उस चीज को स्थगित कर दिया जाए और अर्जेंट पब्लिक इंपॉर्टेंस के मुद्दे को अब डिस्कस किया है, इसे बोलते हैं दैट्स कॉल्ड Adjournment Motion, ठीक है। Adjournment Motion की बात करें तो यहाँ पे कुछ चीजें लिखी गई हैं, कौन कौन सी चीजें इसमें कवर होंगी, कौन कौन सी चीजें कवर नहीं होंगी। तो देखिए यहाँ पर Should not cover more than one matter. मतलब ऐसा नहीं कि आपने एक मामले के लिए आपने स्थगन प्रस्ताव लाया और बाकी मामले को भी आप डिस्कस करने लगे। जैसे पेगासस स्पाईवेयर के बारे में आप लेके आए स्थगन प्रस्ताव और आपने यहाँ पे फार्म रिफॉर्म बिल को भी डिस्कस करने लग गए या को कोरोना वायरस के बारे में डिस्कस करने लगे। नो, इट्स नॉट पॉसिबल. आप जिस मामले के लेके आए हैं उसी मामले को डिस्कस किया जाएगा। दूसरी बात, यहाँ पे देखा जाए specific matter of recent occurrence, मतलब जो अभी हाल ही में घटित हुआ हो, ऐसा नहीं है कि आपने चार छह साल पहले की कोई घटना घटी है उसको आप डिस्कस करने लग गए, है ना। जैसे सिख दंगे हैं उसको आप वहां डिस्कस करने लग गए जो कि उन्नीस सौ चौरासी में घटित हुआ था। तो ये चीजें जो है जरूरी है कि यहाँ पे अर्जेंट जो रिसेंट अकरेंस है उसी को आप यहाँ पे डिस्कस करेंगे। और तीसरा मामला है not raise question of privilege. Privilege question जो है यहाँ पे रेज नहीं किए जाएंगे कि हाँ आपने गलत इंफॉर्मेशन दिया या जो भी है, तो ये सारी चीजें नहीं होगी। तो Adjournment Motion एक अलग सी चीज है, इसको आप लोग याद रखेंगे। इसमें कौन कौन से मुद्दे डिस्कस किए जा सकते हैं तो ये भी चीज आप याद रखें। पार्लियामेंट्री प्रोसीजर का सबसे इंपॉर्टेंट मोशन है, इसे बोलते हैं नो कॉन्फिडेंस मोशन। देखिए नो कॉन्फिडेंस मोशन का मतलब यह है कि यहां पे देखिए बाकी मोशंस लाने के लिए आपको एक रीजन देना पड़ता है कि हाँ हम लोग इसलिए लेके आ रहे हैं, अर्जेंट पब्लिक इंपॉर्टेंस का ये मुद्दा है जिसको हम डिस्कस करना चाहते हैं ना। लेकिन नो कॉन्फिडेंस मोशन में कोई भी आपको रीजन नहीं चाहिए। मतलब नो कॉन्फिडेंस मोशन का मतलब यह है कि हमें यकीन नहीं है कि इस समय गवर्नमेंट जो है वो लोकसभा की जो मेजॉरिटी है उसको एंजॉय कर रही है, क्योंकि पता होना चाहिए जो गवर्नमेंट होती है, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होती है, यदि बात करें गवर्नमेंट बनाने के लिए तो उन्हें लोकसभा की मेजॉरिटी चाहिए होती है। तो याद रखिएगा यहाँ पे देखा जाए तो ऐसा माना जाता है कि यदि लोकसभा में, तो लोकसभा में ही आपको ये मेजॉरिटी प्रूव करनी है, तो लोकसभा में ही नो कॉन्फिडेंस मोशन लाया जाएगा। तो याद रखिए ये जो मोशन है केवल और केवल लोकसभा में लाया जाता है, राज्यसभा में ऐसा कोई भी नो कॉन्फिडेंस मोशन नहीं लाया जाता, बिकॉज वहां पे कोई मतलब नहीं है। दूसरी बात ये आपको याद रखना है यहाँ पे कि आर्टिकल 75 के अंतर्गत नो कॉन्फिडेंस मोशन कवर किया गया है और यहाँ पे नो कॉन्फिडेंस मोशन लाने के लिए एक मेंबर कोई बोल दे कि नहीं नो कॉन्फिडेंस मोशन लाना चाहिए, ऐसा नहीं है। 50 मेंबर की साइन होनी यहाँ पे जरूरी है। और यहाँ पे याद रखिएगा यदि ये पास हो जाता है नो कॉन्फिडेंस मोशन, इसका मतलब है कि जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है, मतलब जो मंत्रिपरिषद है, इसको रिजाइन करना पड़ेगा इमीडिएटली। इसका मतलब ये साफ साफ हो जाता है कि government is not unable to enjoy the majority of the house. तो ये है नो कॉन्फिडेंस मोशन, इसको आप याद रखेंगे, काफी इंपॉर्टेंट है और इसके लिए प्रॉपर कोई रीजन देने की जरूरत नहीं है। आर्टिकल 75 में कवर किया गया है और केवल लोकसभा में ही ये लाया जा सकता है। इसके अलावा यहाँ पे कुछ मोशन है जिसे बोलते हैं सेंसर मोशन। तो अभी हमने क्लोजर मोशन पढ़ा, सेंसर मोशन की बात करें तो यहाँ पे आ, कई बार ऐसा होता है कि सेंसर मोशन जो है स्पेसिफिक पॉलिसीज को लेकर कुछ स्पेसिफिक एक्शन जो गवर्नमेंट के द्वारा लिए गए हैं, है ना, तो वहां पे देखा जाए तो उसके लाए आते हैं। लेकिन यहाँ पे सेंसर मोशन लाने के लिए प्रॉपर तरीके से पता होना चाहिए, जैसे कोई इंडिविजुअल मिनिस्टर्स हैं या ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स हैं या पूरे के पूरे मिनिस्टर्स हैं, उनके खिलाफ में आमतौर पर सेंसर मोशन लाया जाता है। सेंसर का मतलब है आपकी एक्टिविटीज को सेंसर किया जा रहा है, मतलब आपकी जो एक्टिविटीज हैं, जो भी पॉलिसीज आपने बनाई है, जो भी एक्शंस आपने लिए हैं, उसके लिए प्रॉपर तरीके से लाया जाता है कि सेंसर करने के लिए। लेकिन याद है ये सेंसर Motion यदि पास भी हो जाता है तो यहाँ पे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर को रिजाइन देने की जरूरत नहीं होती है, लेकिन यस इसमें जरूर चेक किया जाता है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर को, मंत्रिपरिषद को चेक करने के लिए हमने सेंसर Motion लाया है। तो ये सारी चीज आप लोग याद रखेंगे। और इसके अलावा एक और होता है Motion ऑफ थैंक्स। अब देखिए आपको पता होना चाहिए पार्लियामेंट में जो पहला सेशन होता है, फर्स्ट सेशन पहले साल का, मतलब नए साल का, तो उसको एड्रेस कौन करते हैं? प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया करते हैं। जैसे आपको पता होना चाहिए अभी बजट सेशन की बात करें तो बजट सेशन स्टार्ट हुआ है इकतीस, इकतीस जनवरी से। तो 31 जनवरी का जो दिन है इसमें, इसमें किसका एड्रेस पहली बार हुआ है? इसमें भारत के राष्ट्रपति जो है उनका एड्रेस हुआ। तो याद रहे गवर्नमेंट पॉलिसीज प्रोग्राम से उनके बारे में सारी चीजें डिस्कस की जाती है ना। तो याद रहे Motion is put to vote. उसके बाद जब वो अपना पूरा स्पीच दे लेते हैं तो उसके बाद Motion जो है एक Motion ऑफ थैंक्स लाया जाता है, इसमें उसको वोटिंग कराई जाती है कि यस इसमें थैंक्स करना है। तो याद रखिए कि ये कि must be pass by the house, ये प्रॉपर तरीके से पास होना जरूरी है। मान लीजिए Motion ऑफ थैंक्स पास नहीं है, इसका मतलब ये शो हो जाता है कि यस गवर्नमेंट मेजॉरिटी एंजॉय नहीं कर रही है। तो यहाँ पे जरूरी है कि यहाँ पे Motion ऑफ थैंक्स जब लाया जाता है तो वहां पे पास होना चाहिए हाउस के द्वारा, और ये हाउस के द्वारा जब पास होता है तो इससे भी एक प्रकार से गवर्नमेंट का ये प्रूव हो जाता है कि yes we are enjoying the majority. तो ये है Motion ऑफ थैंक्स, इसको आप याद रखेंगे। तो ये रहे कुछ महत्वपूर्ण Motion। एक और Motion जिसको हम डिस्कस कर रहे हैं इसे बोलते हैं नो डे एट नेम्ड Motion। कई बार ऐसे Motion लाए जाते हैं, तो यहां पे देखा जाए तो इस Motion को जो स्पीकर हैं उनके द्वारा एडमिट किया जाता है। तो यहां पे ऐसा कोई डेट फिक्स नहीं किया जाता है कि कौन सी डेट में इसको लिया जाएगा, लेकिन यस यहां पर बोला जाता है कि यस इस चीज टॉपिक को हम डिस्कस करेंगे बाद में, है ना। तो यहाँ पे जो भी बिजनेस एडवाइजरी कमेटी है उससे डिस्कस करने के बाद में इसको डिसाइड किया जाता है। लेकिन याद रहे no day eight named Motion का मतलब यह है कि किसी पर्टिकुलर मैटर पे डिस्कस करना है। तो यहाँ पे प्रिजाइडिंग ऑफिसर कभी कभी ये बोल देते हैं कि नहीं आज टाइम नहीं है, आज का वक्त नहीं है, किसी दिन और डिस्कस करेंगे। तो वहां पे जो बिजनेस कमेटी है, बिजनेस एडवाइजरी कमेटी है, उस, वो उसको पता रहता है कि किस दिन कितना डिस्कशन करना है, किस दिन कितना टाइम हमारे पास खाली है, उसके हिसाब से बेसिकली डिसाइड कर लिया जाता है कि हाँ उस दिन हम डिस्कस करेंगे। तो ये सारे टाइप के Motions होते हैं। तो ये सारे टाइप के Motion आपको ध्यान रखना है। लेकिन इनमें सब में यदि मैं कहूँ सबसे इंपॉर्टेंट Motion कौन सा है, तो ये एक Motion है आपका, एक तो Motion ऑफ थैंक्स है जिसमें आपको मेजॉरिटी प्रूव करना जरूरी है। दूसरा एक Motion हम कह सकते हैं नो कॉन्फिडेंस Motion है आर्टिकल 75 के अंतर्गत, जो कि काफी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा Adjournment Motion one of the most important Motion है, इसके बारे में आपको जरूर पता होना चाहिए। और याद रहे राज्यसभा में ये Adjournment Motion नहीं लाया जाता, स्थगन प्रस्ताव नहीं लाया जाता है। और इसके अलावा बहुत सारे Motion है, जैसे कॉलिंग अटेंशन Motion है, प्रिविलेज Motion है, गिलोटिन Motion है, गिलोटिन क्लोजर है जिसमें बिना डिस्कस किए हुए बिल को पास करने की बात की जाती है, कैंगरू क्लोजर है जिसको डिस्कस कर लिया हमने, जो सबसे इंपॉर्टेंट क्लॉज उसको डिस्कस कर लिया, और क्लोजर बाय कंपार्टमेंट हो गया, सिंपल Closure Motion, तो सच काइंड ऑफ क्लोजर अदर। तो ये सारी चीजें आप याद रखेंगे। तो हमने क्या डिस्कस किया, हमने चार प्रकार, तीन प्रकार के Motion मोस्टली डिस्कस किए। उसमें है substantive Motion, substitute Motion and subsidiary Motion, है ना। इन तीनों के बारे में हमने प्रॉपर तरीके से डिस्कस कर लिया। आई एम श्योर कि आपके जितने भी डाउट्स हो गए होंगे वो सारे क्लियर हो गए होंगे, बिकॉज Motion में काफी सारा कंफ्यूजन होता है। तो I am sure this topic is resolve.
डिस्कशन को भी वाइंड अप करते हैं, लेकिन जो नए फ्रेंड्स हैं लर्न services नाम का Telegram Group ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे क्लासेस की इन्फॉर्मेशन शेयर किया जाते हैं, तो उसके माध्यम से आप जुड़ सकते हैं। बाकी बहुत सारी क्लासेस प्लेटफॉर्म में लाइव होती हैं, तो उस क्लासेस को भी आप बेनिफिट लेने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो चलिए मुलाकात करते हैं आप लोग फिर, तब तक के लिए bye, take care, have wonderful day, keep forward and take care.